नमस्कार दोस्तों, आईए आज हम सभी जानते हैं पीट को साफ करने की भीधि क्योंकि पीट का साफ होना बहत ज़रूरी है पीट अगर हमारा क्लीन नहीं होता है, साफ नहीं होता है तो हमें बहुत सारी प्रोब्लिम्स का सामना करना पड़ता है जिसे हम कबज भी बोलते हैं तो आज हम बताइंगे सबसे पहले आपको कि कबज होता क्या है इसके होने के कारण क्या है और साथ में इसका निवारन क्या है यानि कि इसका इलाज क्या है क्योंकि पेट से हमारे शरीर को maximum बीमारिया होती है अगर हमारा पेट खराब होता है तो लगभग हर कोई अपनी लाइफ में कभी न कभी पेट साफ न होने यानि कि कबज की बीमारी का सामना करता ही है जादा तर मामलों में ये समस्या कुछी दिनों में ठीक हो जाती है पर बहुत से लोग सालों तक इसकी बज़ा से परेशान रहते हैं आज हम आपको कभज की परेशानी धूर करने के कुछ एक बड़े हैं आसान उपाए बताएंगे जिन्हें अपना कर आप इस समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं आईए सबसे पहले तो हम जानते हैं कि कभज होता क्या है कभज ऐसी स्थिती है जिसमें व्यक्ति का पेट ठीक से साफ नहीं होता है और मलत्याग करते समय कष्ट भी होता है कभज से पीडित व्यक्ति आम लोगों की तुलना में कम बार शौच करता है जहां आम तोर पर लोग दिन में कम से कम एक बार शौच करते हैं वहीं कॉंस्टिपेशन का मरीज तीन या उससे भी ज्यादा दिनों तक मलत्याग नहीं कर पाता है इस कारण से उसका पेट भारी भारी रहता है और भोजन में भी अरूची होती है उसकी कबज के कारण कुछ लोगों को उल्टी भी हो जाती है और सर में दर्द भी बना रहता है अब हम सबसे बड़ी समसे आती है बहुत सारे लोगों को कि पहचान में नहीं आता है उनको कि हमें कबज हो गई है इसके हम लक्षन आपको बता रहे हैं जिसके सहारे आप जान सकते हैं कि आप कब्ज के गिरफ्त में आ गए हैं ठीक से अगर आपका मल त्याग न हो रहा हो या फिर लेटरिन जाते वक्त आपका पेट साफ न हो रहा हो मल साफ न हो रहा हो तो आप समझे कि आप कब्ज के शिकार हो जुके हैं मल त्याग करने में तकलीफ होना श्टूल यानि क कि तट्टी या मल जो बोलते हैं, इसका बहुत हाड और कम मात्रा में होना, बार बार ऐसा लगना कि अभी थोड़ा और मलत्या करना चाहिए, यानि कि आप मलत्या करतने बैठे हों, फिर भी आपको संतुष्टी नहों लगे कि आपको लगा हुआ ही है लेटरिन, इसका एक पेट में सूजन या फिर दर्द का होना, इसके साथ साथ उल्टी होना, अब आईए हम सभी जानते हैं कि कब्ज होने के कारण क्या क्या है, क्यूं होता है कब्ज, भोजन ग्रहन करने में अन्यमीत्ता, यानि कि आपका कोई टाइम टेबल नहों फिक्स, कि आप कब खाना ख इंशन का होना, अधिक चिकनाई वाला भोजन करना, आतों की कमजोरी यानि कि आपके आते कमजोर हैं तो भी ये समस्य आपको हो सकती है, कम पानी का पीना, धुम्रपान, या फिर कैफिन द्रव्यों का सेवन करना, खाना खाते समय अधिक जल ग्रहन करना, सोभाव में अध प्रम मसाले वाले तथा अधिक तैलिय खाना खाना भी इसका एक मुख्य कारण होता है तो सबसे पहला जो इस मामले में कदम उठाना चाहिए वो ये आप सोच रहे होंगे कि ये तो हमें भी पता है कि हमें कब्ज हो गई है फिर ये क्यों बता रहे हैं ये हमारा बताने का पर करें सुचारू करें सही करें ताकि आपको प्रोब्लेम नहों अधर्वाइज आप दवाएं खाएंगे लेकिन आपके आदते जो हैं वो खराब रहेंगी तो आपको कोई फायदा नहीं होने वाला है इसलिए लक्षन के साथ साथ हमने कारण बताया आपको कि इसके कारण क् क्योंकि इन्हें आपको दूर करना है ताकि कब्ज आसानी से आपका दूर हो सके अब आईए हम सभी जानते हैं कब्ज को दूर करने के घरिलू एवम आयरुवेदिक उपाय हम आपको एक चीज से नहीं बहुत सारी यसी चीज़े बता रहे हैं जिनके सहारे आप अपने कब को दूर कर सकते हैं बहुत सारी चाहें तो हम कम चीजों में भी बता सकते हैं लेकिन बहुत सारी चीजों को बताने का मेरा मतलब यह है कि बहुत सारे लोग होते हैं जिनके पास सारी समग्रियां उपलब्ध नहीं होती हैं तो वह अल्टरनेट पर जा सके यानि कि उनके पा की कमी होती है रूखापन हो जाता है आंतों में तो फिर उसमें मल आपका फंस जाता है जिसकी वजह से मल त्यागने में आपको तकलीफ होती है आई अब ध्यान देते हैं कुछ एक और शदियों पर जो की कबज को दूर करने में सहायक होती हैं सबसे पहली तो त्रिफला चोन त्रिफला चोन में जानना बहत जरूरी है आप सभी के लिए कि होता क्या है त्रिफला चोन किन किन चीजों का मिश्रण है ये हरण, बहेडा और आवला इन तीनों चीजों के मिश्रण को हम त्रिफला चोन बोलते हैं वैसे तो बहुत बार आपने सुना होगा कि त्रिफला चून लेना चाहिए लेकिन ये जानना बहुत जरूर है कि इसमें क्या-क्या चीजें मिक्स होती हैं हरड, बहरा एंड आउला अब करना क्या है आपको कि त्रिफला चून को चम्मच में हलके गर्म पानी से घोल शिकायत आपको रहती है तो इसमें आपको तुरंत लाप मिलेगा कुछी दिनों में आप देखेंगे कि आपके कबजी की समस्या जो है वो दूर होने लगी इसके अलावा बहुत सारे लोगों को हो सकता है कि पानी के साथ न लिया जाए तो वो लोग थोड़े से गर्म दू यह आपके लिए फायदे मंद होगा कबज की तकलिफ दूर करने के लिए इसके हलावा आप मुनक्का ले सकते हैं मुनक्के को कैसे लेना है आठ से दस मुनक्का लीजे गर्म दूध में उबाल लीजे इसको फिर उसको ठंधा होने दीजे और हर रोज उसका सेवन कीजे इसमें जो गुन पाये जाते हैं वो पेट को साफ करने के लिए बहद ही जरूरी होते हैं तो आप जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके जब पेट खार्श करके खराब हो जाए तो गरिष्ट भोजन ना करें और पपीते का सेवन स्टार्ट कर दें आपका पेट क्लीन हो सेव का जूस काफी उपयोगी होता है इसमें सेव का जूस पीने से आतों की अंदूरूनी सता पर बदभू और संक्रमण नाशक परत का सरजन हो जाता है और सेव का नित्य सेवन अन्य कई बीमारियों से रक्षन प्रदान भी करता है आपको हां अगर आपको कॉंस्टिपे आउले का चून कबज को जड़ से मिठा देता है आउला का चून रातरी में सोने से पहले अतिगुनकारी होता है लेना इसलिए रात को सोने से पहले आप किवल आउले का चून भी ले सकते हैं आउला कई तरह से ग्रहन किया जा सकता है आप इसका जूस पी सकते हैं आउले क चटनी बना करके भी आप खा सकते हैं। आवले को मुरब्वे को खाने के बाद उपर से दूध अगर आप पीते हैं तो भी आप कब्ज से छुटकारा पा सकते हैं। टमाटर खाने से भी कब्ज खत्म हो जाता है। आम, चने, दूध और शहद का मिश्रण मल, त्याग, व्रिति को सरल बनाता है। आम का रस निकाल कर पीना उत्तम होता है और उसके उपर हलका गर्म दूध भी आप पी लें तो ज्यादा बेहतर होता है। या फिर तामबे के बरतन में एक चुटकी नमक डाल कर पानी रात भर ढख करके रख दीजिए और सुबह में उस पानी को पीजिए, कब्ज में आपको रहत मिल जाएगी। हलके गर्म गुनगुने पानी में छुटकी भर नमक मिलाकर सोने से पहले पीने से भी आते साफ रहती हैं और अशुद्ध जमा हुआ मल शोच के समय आसानी से निकल जात इसके अलावा गिलोय का गुड मिश्रित चून कब्ज में काफी रहत देता है या फिर सबजी पकाते समय उसमें लहसुन का प्रियोग करने से कब्ज की संभावना कम हो जाती है लहसुन पाचन शक्ति वर्धक और गैस का शत्रु है इसलिए लहसुन का सेवन हर रोज जरू करना चाहिए इसके अलावा फुल गोभी गाजर पालक घी और बड़ी इलाइची कब्ज की परेशानी में रहत देते हैं तो इनका भी समय समय पर सेवन करते रहना चाहिए गाजर का रस्त निकाल कर पीना भी कब्ज में काफी लाब दायक होता है हम आपको बहुत सारी चीज को ना बता करके हम आपको क्रम शह कि किन किन चीजों से सबसे पहले जिससे फायदा हो सकता था वो चीजें हमने आपको बताई लेकिन उसके साथ साथ आप इन चीजों का भी प्रयोग कर देते हैं स्टार्ट डैनिक जीवन में अपने क्योंकि एक होता है कि दवाई के नहीं सकते हैं नहीं तो फिर दूसरी प्रोब्लेम स्टार्ट हो जाती है इसलिए हम आपको उप्सनली ज्यादा चीज़ें बता रहे हैं कि इनका रोटेशन के साथ अगर आप प्रयोग करते हैं तो आप अपने आपको स्वस्थरक पाएंगे और आपके पेट में जो कबज की शिकायत है वो भी दूर हो जाएगी इसके हलावा काक जंगा और घी का मिश्रन हर रोज पीने से उदर रोगों का नाश होता है पका हुआ लाल खरबूजा और तरबूज पेट को साफ करने में मदद करता है बत हुआ कि सबजी शक्तिवर्धक और कबज नासक बताई गई ह इसलिए इसका भी सेवन करना चाहिए मसूर की दाल कबज में रहत देता है मूग और चावल की धिली गर्म खिचडी खाने से भी पेट साफ हो जाता है हमने बताया भी आप सभी को कि आप सब खाने में जब भी लगे कि हमारा पेट जो है खराब है तो आप खिचडी का या पिर डलीर का प्रियुग करें और वैसे भी получилось करें कि एक दीन जरूर हैं सुपाज्ति भोजन लें और इसको हम सुपाज्ति भोजन बोलते हैं क्योंकि इनको डाइजेस्स करने में हमारे शरीर या पिर आतों को कम मेहनत करना पड़ता यानि कि energy कम लगती है, easily ये digest हो जाता है, जिससे की हमारे muscles और शरीर को भी आराम मिल जाता है, जिसके बाद आप फिर सबताहबर तक कुछ भी खाते हैं, digest करने के लिए तयार रहता है, जैसे आपको weekly rest मिलता है, ठीक उसी प्रकार से हमारे पेट को भी rest की जरूरत होती है, तो इसको ध्यान में रखना चाहिए, इसके अलावा अगर आपके पेट में कब्ज है, तो पीपल के पत्तों का काड़ा पीने से भी कब्ज मिट जाता है, पीपल के लाज चटक फल खाने से भी कब्ज में रहत मिलती है, कब्ज में दही का सेवन भी बहुत ही फायदे मन बाना जाता है इसके अलावा गाई का दूद भी आप पी सकते हैं ये भी कबज को मिटाता है दूद में अगर काली मिर्च के तीन से पांच दाने मिला कर साबूत निगल जाते हैं आप तो ये आपके कबज को दूर करने के लिए बिहद ही महत्वपून और शदी के रूप में कारे क करने लगता है नीम कड़वा होता है और संक्रमन नाशक होता है नीम के फूलों को सुखा कर पीस कर उसका चून बना लीजिए और उसे हर रोज सोते समय पानी के साथ लीजिए आपके लिए बिहद लाफकारी होगा करेली के रस में सेंधा नमक और जीरा मिला कर पीने से भी कब्ज रोग में रहत होती है कच्चे शलगम खाने से भी पेट साफ हो जाता है ध्यान रखें हम वैसी चीजे बता रहें आपको भी जिन में फाइबर होता है और जो इस खाद्दे पदार्थ में फाइबर भरपूर मात्रा में होगा उसमें आपके पेट को साफ करने की शम अधा नमक समान यानि कि बराबर मात्रा में मिला करके मिश्रन बना लीजिए रात को सोते समय एक चमच गर्म पानी के साथ रोज लीजिए कब्ज में रहत मिलेगी आपको इसके अलावा अदरक लौंग और सोंट कब्ज मिठाने के रामबाण इलाज है अदरक का रस शहद म मिला कर पीना लावदाई होता है सोंट अजवायन और काला नमक बराबर मात्रा में मिश्रित करके मिश्रन तयार कर लें और एक चमच सुबह और एक चमच सोने के पुर्व पानी के साथ लीजिए कब्ज मिठ जाएगा लौंग अजवायन काली मिर्च लाहोरी नमक और मिश मिश्रन को गर्म पानी के साथ लीजिए पेट की सारी तकलीफें मिठ जाएंगी इसके अलावा दूध और गुलकंद भी आप मिला करके पी सकते हैं ये भी आपके कब्ज को दूर करेगा निम्बू अदरक और शहद का मिस्रित रस आतों को साप कर देता है और कब्ज की शि अमरूद बीज के साथ ही खाना चाहिए और उसके छिलकों के साथ ही खाना चाहिए ये नहीं कि आप उसमें से बीज निकाल दें या फिर छिलके निकाल दें अमरूद को प्राकरितिक रूप में जैसा होता है वैसे ही कंप्लीट लिखा जाईए और उपर से दूध पी इसके अलावा सूट दालचीनी का तेल इलाची और जीरा बराबर मात्रा में मिलाकर पीना कबज में लागदाई होता है दालचीनी का तेल और शकर चीनी में मिलाकर पीने से भी कबज दूर होता है यह चून अजिन्ड की तकलीफ में रहत देता है तुलसी के पत्ते, अनार, लीची, काजू, टमाटर, मटर, खीरा, बादाम, खजूर, पका हुआ केला, दही के साथ, हिंग, गिहुं के पोधे के रस, संतरा, मेथी, गोमूत्र, केसर, अंजीर, दूध, और अंजीर, मुली के रस, मुली के हरे पत्ते, मुली के बीजों का त्यादी चीजें पाचन शक्ति के अनुसार ग्रहन करने से कबज की तकलीफे दूर होती हैं। तो उसकी भी पूर्ति कर सकें या फिर कोई ऐसी बिमारी है जिसमें की कुछ एक सबजियां या फिर फल जो होते हैं वो वरजित होते हैं तो उनके अलावा भी दूसरे का सेवन करके हम अपने पेट को साफ रख सकें। तो इस प्रकार से अगर आप अपने खान पान को बैलें करने के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्तो पून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों